नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Chandni. आप सभी का मेरे YouTube channel terrace gardening with Chandni में स्वागत है। दोस्तों, अभी जितने भी हम वेजिटेबल्स के प्लांट लगाए हैं समर सीज़न के लिए, उसमें बहुत अच्छे से वेजिटेबल्स लगने लगे हैं। और अगर हम समर के लिए जो एक्स्ट्रा केयर हमको करना होता है अपने प्लांट की, अगर हम नहीं करते हैं तो इतने अच्छे से वेजिटेबल्स हमारे प्लांट में नहीं लगेंगे। तो किस तरीके से हम केयर कर सकते हैं, ये वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी। सबसे पहले होता है मल्चिंग करना। तो मल्चिंग दो वीडियो मैं अभी डालने वाली हूँ, एक तो मल्चिंग का और ये फर्टिलाइज़र वाला। मल्चिंग करने से पहले हमको फर्टिलाइज़र अपने प्लांट को देना होगा, क्योंकि जब बहुत तेज़ धूप हो जाएगी, गर्मी बहुत बढ़ जाएगी, तो हम सिर्फ लिक्विड फर्टिलाइज़र से अपने प्लांट को चलाएंगे। तो किसी भी प्रकार का गोबर खाद और जो और दूसरे प्रकार के फर्टिलाइज़र हम यूज़ करते हैं वो हम अपने प्लांट को नहीं दे सकेंगे। तो अभी मार्च का ये लास्ट चल रहा है, तो अप्रैल तक, अप्रैल के एक दो वीक तक हमको जितने भी फर्टिलाइज़र अपने प्लांट में डालना है वो हम डाल देंगे और साथ में mulching भी कर देंगे। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि किस तरीके से मैं अपना फर्टिलाइज़र रेडी की हूँ, मैं फर्टिलाइज़र में क्या-क्या मिलाई हूँ और किस तरीके से हमको यूज़ करना है। पूरी जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो में देने वाली हूँ। इसके लिए आप लोग मेरे वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। जो मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि आपको आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे। देखिए अभी जितने भी वेजिटेबल्स मैं लगाई हूँ उसमें बहुत अच्छे से वेजिटेबल्स लग रहे हैं। ककड़ी है, खीरा है, करेला है, तरोई है, भिंडी है, टमाटर है, कई सारे वेजिटेबल्स ऐसे हैं जिसको मैं हार्वेस्ट भी कर चुकी हूँ, फिर भी उसमें बहुत अच्छे से वेजिटेबल्स लग रहे हैं। लेकिन अब तेज़ हो जा रहा है धूप, आप कितना भी पानी डालो, पानी शाम को आप देखोगे तो पूरा सूख जाया रहता है। जितने भी लीव्स रहते हैं वो सब मुरझा से जाते हैं और मिट्टी एकदम पत्थर की तरह कठोर हो जाया रहती है। तो अब हमको जो समर सीज़न का केयर है वो हमको कर लेना है। फर्टिलाइज़र तैयार करने के लिए मैं गोबर की खाद, bone meal, sarso ki khali, neem ki khali, zyme और ये थोड़ा सा wood ash है, ये भी मैं मिला दे रही हूँ। कंप्लीट मिला के हमको दे देना है, क्योंकि जब बहुत ज़्यादा गर्मी बढ़ जाएगी तो हमको कोई भी फर्टिलाइज़र नहीं देना है, लिक्विड फर्टिलाइज़र ही हम देते रहेंगे। लेकिन उससे पहले मैं थोड़ा-थोड़ा आपको बता देती हूँ कि कौन से फर्टिलाइज़र में क्या पाया जाता है। सबसे पहले अगर हम गोबर की खाद के बारे में बात करें तो ये एक ऑर्गेनाइक ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है और इसमें जो एन पी के होता है, नाइट्रोजन फास्फोरस पोटेशियम होता है, वो बहुत अच्छे से पाया जाता है। इसके साथ साथ इसमें कुछ माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी होते हैं, जैसे कि calcium, manganese, sulphur, iron, zinc, copper, boron, ये सब भी बहुत अच्छे से पाया जाता है। इस ये जो।
ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है, इसके कारण अगर हम इसको ज़्यादा डाल देते हैं तो भी ये हमारे प्लांट को नुकसान नहीं करता है। तो इसके लिए तो ये बहुत ही अच्छा होता है। और अगर हम zyme के बारे में बात करें तो ये भी एक ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है। और ये जो zyme होता है वो दो रूप में पाया जाता है, एक लिक्विड में और एक हार्ड फॉर्म में। तो मैं हार्ड फॉर्म में जो दाने दाने जैसा होता है वो यूज़ कर रही हूँ। और ये समुद्री शैवाल से बना होता है। इसमें फॉलिक एसिड, एमिनो एसिड और ह्यूमिक एसिड ये सब पाया जाता है। इसके साथ साथ माइक्रोन्यूट्रिएंट्स भी पाए जाते हैं, एंजाइम्स और प्रोटीन भी पाया जाता है। ये भी हमारे प्लांट के लिए बहुत अच्छा होता है। और जो bone meal bone meal में फास्फोरस की मात्रा है वो बहुत अच्छे से पाया जाता है। साथ साथ इसमें एनपीके भी होता है। और ये जो bone meal होता है वो एनिमल्स के जो बोन्स होते हैं उनसे बनाया जाता है। तो ये जो है हमारे प्लांट के जो ब्रांचेस होते हैं उनको बहुत स्ट्रॉन्ग करता है। और ये जो फर्टिलाइज़र है वो स्लो स्लो रिलीजर है, मतलब जब हम इसको डालते हैं तो बहुत दिन तक ये हमारे धीरे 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 हमारे प्लांट को ये पोषक तत्व देते रहता है और बहुत अच्छे से फिर हमारा प्लांट जो है वो ग्रोथ करने लगता है। और ये भी एक ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है। तो फर्टिलाइज़र डालने से पहले इस तरीके से हम अपने प्लांट की गुड़ाई कर लेंगे और गुड़ाई करने के बाद एक मुट्ठी के लगभग जितने भी हमारे वेजिटेबल्स प्लांट लगे हुए हैं उनमें एक मुट्ठी के लगभग हम फर्टिलाइज़र को डाल देंगे। और फर्टिलाइज़र डालने के बाद हम इसमें पानी भी डालेंगे। पानी भी डालना ज़रूरी होता है क्योंकि जो फर्टिलाइज़र होता है वो गर्म होता है। neem ki khali, neem ki khali के बारे में अगर हम बात करें तो neem ki khali में भी माइक्रोन्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं। मैग्नीशियम हो गया, कैल्शियम हो गया, आयरन हो गया, जिंक हो गया, ये सब। इसके साथ साथ ये जो होता है वो एंटी फंगस भी होता है और एंटी बैक्टीरियल भी होता है। तो ये सब तरीके से हमारे प्लांट के लिए अच्छा होता है। उसके बाद अगर sarso ki khali की बात करते हैं तो sarso ki khali में भी एनपीके बहुत अच्छे से मात्रा में पाया जाता है। इसके साथ साथ इसमें कुछ माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी होते हैं और प्रोटीन भी अच्छी मात्रा में पाया जाता है। तो ये भी हमारे प्लांट के लिए बहुत अच्छा होता है। अगर हम राख राख के बारे में, wood ash के बारे में बात करें तो इसमें पोटास, फास्फोरस, कैल्शियम, मैग्नीशियम और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स भी पाए जाते हैं। ये भी हमारे प्लांट के लिए बहुत अच्छा होता है। और इस तरीके से हमारे पास जो भी मल्चिंग के लिए हम यूज़ करते हैं उसको हमको डाल देना है। तो पूरे ये जो जितना भी हम काम करेंगे, ये जितने काम करने के बाद जो हमारा प्लांट रहेगा वो बहुत अच्छे से समर सीजन में सर्वाइव कर लेगा कर लेगा। दोस्तों, आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा। आप लोग मेरा वीडियो लास्ट तक देखें, उसके लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. Bye bye, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।